Central board of direct taxes यानी कि CBDT ने रिसेंटली एक नोटिफिकेशन जारी करते हुए चार ऐसे कंडीशन ऐड किए हैं जिनके मुताबिक अभी से Income Tax फाइल करना अनिवार्य यानी कि मैंडेटरी कर दिया है। आप अगर इन चार कंडीशंस के किसी भी एक कंडीशन के दायरे में आते हैं तो अभी से आपके लिए Income Tax फाइल करना कंपलसरी है। अगर आप Income Tax फाइल नहीं करेंगे तो आपके नाम पर नोटिस भी आ सकती है फ्यूचर में और आपको भारी भरकम एक पेनल्टी पे करना पड़ सकता है। आज की वीडियो में मैं इसी के बारे में आपसे बातें करने वाला हूं और ये जो चार नोटिफिकेशन है ये 21 April 2022 से अभी लागू हो गए हैं, मतलब अभी इन इफेक्ट है ये चार कंडीशंस। आज की वीडियो में मैं इसी के बारे में आपसे बातें करने वाला हूं। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Biraj और आपका स्वागत है मेरे चैनल biraj ki baatein में। तो चलिए आज की वीडियो को फटाफट शुरू करते हैं। पहला कंडीशन है बिजनेस टर्नओवर को लेकर। अगर आप एक बिजनेस को रन कर रहे हैं और आपकी एक फाइनेंशियल ईयर में टोटल सेल टर्नओवर या फिर ग्रॉस रिसिप्ट 60 लाख रुपए को क्रॉस कर जाती है तो आपसे आपको Income Tax फाइल करना आपके लिए अनिवार्य है, वरना आपको पेनल्टी पे करना पड़ सकता है। आपकी अगर बिजनेस में लॉस भी हो रही हो फिर भी आपको आपसे Income Tax फाइल करना ही होगा, नहीं तो आपके नाम पर फ्यूचर में नोटिस भी आ सकती है। पहले क्या होता था, अगर आपकी बिजनेस में लॉस आ रही है तो उस सिचुएशन में आप अगर Income Tax फाइल नहीं भी करते थे फिर भी आपको ऐसी कुछ भी मतलब नोटिस आना आपके लिए मतलब मेरे हिसाब से नहीं आया करती थी। लेकिन अब से अगर आपकी ग्रॉस रिसिप्ट सेल्स या फिर टर्नओवर 60 लाख रुपये को क्रॉस कर जाती है तो Income Tax फाइल आपके लिए अभी करना अनिवार्य हो गया है। दूसरी कंडीशन है प्रोफेशनल रिसिप्ट को लेकर। अगर आप एक प्रोफेशनल है और आपकी टोटल रिसिप्ट आपके प्रोफेशन से एक फाइनेंशियल ईयर में 10 लाख को क्रॉस कर जाती है तो उस सिचुएशन में अभी से आपको Income Tax फाइल करना ही पड़ेगा, आपके लिए ये कंपलसरी कर दिया गया है। अब ये प्रोफेशनल रिसिप्ट आखिर होती क्या है? प्रोफेशनल रिसिप्ट का मतलब है आप अपनी प्रोफेशनल डिग्री का इस्तेमाल करके जो भी अर्निंग कर रहे हैं उसे हम प्रोफेशनल रिसिप्ट कहते हैं। अब प्रोफेशनल रिसिप्ट की अगर हम मैं एग्जांपल देना चाहूँ तो अगर आप एक डॉक्टर हैं तो आप अपनी प्रैक्टिस के जरिए जो अर्न कर रहे हैं, अगर आप एक IT firm को रन कर रहे हैं, लॉ फर्म को रन कर रहे हैं, अगर आप एक इंटीरियर डिजाइनर है तो आप अपनी इंटीरियर डिजाइनर फर्म को रन कर रहे हो, या फिर अगर आप एक आर्किटेक्ट है तो आर्किटेक्ट फर्म को अर्न कर रहे हैं, तो उस सिचुएशन में जो भी आपकी इनकम होती है उसे कहा जाता है प्रोफेशनल रिसिप्ट। और इस सिचुएशन में 10 लाख रुपए यहाँ पर अभी लिमिट रखी गई है और 10 लाख रुपए से ऊपर आपको अभी से Income Tax फाइल करना ही पड़ेगा। तीसरी कंडीशन है टीडीएस यानी कि टैक्स डिडक्टेड एट सोर्स। हम सभी को पता है for collecting tax TDS charge किया जाता है, चाहे हमारी सैलरी से हो या फिर कमीशन से हो, इंटरेस्ट इनकम से हो, ब्रोकरेज से हो या फिर डिबेंचर पेमेंट से हो, सर्विस चार्जेस से हो या फिर रेंट से हो या फिर जो हमारी इमूवेबल प्रॉपर्टी को सेल करके हम करते हैं उससे हो, इन सभी से टीडीएस चार्ज किया जाता है। और टीडीएस की जो परसेंटेज होती है अलग अलग सर्विसेज के लिए अलग होती है, एक परसेंट से लेकर तीस परसेंट तक। अब ये जो नई कंडीशन रखी गई है उस कंडीशन के हिसाब से अगर एग्रीगेट टीडीएस एक पर्सन की एक फाइनेंशियल ईयर में पच्चीस हज़ार को क्रॉस कर जाती है तो उस सिचुएशन में उस पर्सन को अभी से Income Tax फाइल करना ही पड़ेगा। और अगर वो पर्सन सीनियर सिटीजन है तो उस सिचुएशन में उनकी जो लिमिट है वो पचास हज़ार कर दी गई है। मतलब टीडीएस अन्य अलग अलग सर्विसेज से कलेक्ट की हुई टीडीएस अगर पच्चीस हज़ार हो जाती है एक नॉर्मल सिटीजन के लिए और उसको क्रॉस कर जाती है तो उस सिचुएशन में Income Tax फाइल कीजिए। और अगर एक सीनियर सिटीजन है पचास हज़ार को क्रॉस कर जाती है तो उस सिचुएशन में भी आपको Income Tax फाइल करना ही पड़ेगा, वरना आपके नाम पर पेनल्टी चार्ज किया जाएगा और आपके नाम पर नोटिस भी आ सकती है। और जो चौथी कंडीशन रखी गई है वो कंडीशन रखी गई है सेविंग बैंक की डिपॉजिट को लेकर। अगर आपके पास एक सेविंग बैंक अकाउंट हो या फिर अलग अलग बैंकों में बहुत सारे सेविंग बैंक अकाउंट है या फिर पोस्ट ऑफिस में आप एक सेविंग अकाउंट को रन कर रहे हैं तो उन टोटल सेविंग अकाउंट की जो एग्रीगेट डिपॉजिट है, चाहे वो एक सेविंग अकाउंट में हो या फिर दस सेविंग अकाउंट में हो, उन टोटल सेविंग अकाउंट की जो एग्रीगेट डिपॉजिट है वो अगर पचास लाख को क्रॉस कर जाती है एक फाइनेंशियल ईयर में तो उस सिचुएशन में उस पर्सन को आपसे Income Tax फाइल करना ही पड़ेगा। मतलब पचास हज़ार ही लिमिट है, चाहे एक में कीजिए चाहे दस में कीजिए, लेकिन एक फाइनेंशियल ईयर में पचास लाख से ऊपर अभी आप अपनी जो भी रिसिप्ट है वो नहीं करवा सकते, जो डिपॉजिट है वो नहीं करवा सकते। तो इस सिचुएशन को भी आपको ध्यान में रखना है। तो मेनली यही चार कंडीशन है जो अभी न्यूली अभी इंट्रोड्यूस कर दिया है Central Board of Direct Taxes ने अपनी जो नोटिफिकेशन है उसके जरिए। और ये जो नई कंडीशन है ये चारों कंडीशन अभी लागू भी हो गए हैं इक्कीस April 2022 से, तो ये भी आपको ध्यान में रखना है। आशा है इस वीडियो को देखकर आपको कुछ नया इन्फॉर्मेशन मिला होगा, और अगर मिला है तो मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करें जिससे कि मेरे ऐसे नए वीडियोस की नोटिफिकेशन तुरंत आपके पास मिल जाया करेगी। तो चलिए मिलते हैं अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए good bye and take care.